मैं विष्णु गोपाल, हिंदी अध्यापक, Mother Athena School, बदायूं। प्यारे बच्चों, आज हम आपकी हिंदी व्याकरण की पाठ्य पुस्तक का सत्रहवां पाठ लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। पाठ का नाम है अव्यय। ये हम आपको पढ़ाने जा रहे हैं अव्यय। लिंग, वचन, कारक, पुरुष, काल, वाच्य आदि के कारण। पिछले पाठ में आपने लिंग भी पढ़े हैं, वचन भी, कारक, पुरुष, काल, वाच्य, ये सब आप पढ़ के आए हैं। तो इनके कारण जिन शब्दों का रूप नहीं बदलता है उन्हें अव्यय कहते हैं। यानी जो ये चीजें आप पढ़ रहे हैं <coughs> इनका आपको अच्छी तरह से अभ्यास हो चुका है पिछले अध्यायों में। तो इनके कारण जी जिन शब्दों का रूप नहीं बदलता है उन्हें हम क्या कहते हैं? अव्यय कहते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक शब्द अव्यय हैं, यानी अविकारी शब्द। अविकारी क्यों कहा इन्हें? क्योंकि ये इनके कारण इनमें विकार नहीं होता। जिन शब्दों में विकार नहीं होता, बदलाव नहीं आता, चेंजिंग नहीं आती, वही अविकारी होते। इसीलिए ऊपर कहा गया है कि उनमें इनके कारण इनका रूप नहीं बदलता है, तो वो ही अव्यय कहलाते हैं। उसका देखिए क्रमशः एक है क्रिया विशेषण, पहला भाग, इसको हम अंग्रेजी में कहते हैं एडवर्ब। आइए इसकी परिभाषा को देखते हैं। इसमें क्रिया विशेषण के देखो बेटा कुछ भेद जो है उदाहरण दिए गए हैं इसमें। जैसे भैया अचानक आ गया, रंगीन शब्दों को ध्यान देना, भैया अचानक आ गए। दूसरा वाक्य वर्षा दिन भर होती रही, और नीचे के चित्रों में दिखाया जा रहा छात्राएं उधर गई हैं, खाना कम खाओ। तो ये जो रंगीन शब्द आपने देखे इन वाक्यों में, ये क्रियाएं हैं, आ गए, होती रही, गई हैं और खाओ। इन क्रियाओं से पहले अचानक, दिन भर, उधर और कम शब्द आए हैं क्रियाओं से पहले। तो अचानक, दिन भर, उधर, ये कम शब्द आए हैं। ये शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, इन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। क्लियर समझ में आया होगा आपको। आप देखिए इसकी परिभाषा की क्रिया की विशेषता प्रकट करने वाले शब्द क्रिया विशेषण, यानी कि जो शब्द क्रिया की विशेषता को प्रकट करते हैं उन्हें हम क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण के चार भेद इसमें देखिए आप देख रहे हैं, दिखाए गए हैं। चार भेद होते हैं: स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक में स्थान का बोध होता है, कालवाचक में समय का बोध होता है, रीतिवाचक में काम को करने का तरीका या ढंग का बोध होता है, परिमाणवाचक में नाप तोल जैसा आप पीछे पढ़ के आए हैं उसका बोध होता है। तो आइए स्थानवाचक क्रिया विशेषण को पहले देखते हैं कि जिस क्रिया विशेषण शब्द से जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने के स्थान का पता चलता है, हैं? क्रिया के काम के, क्रिया माने काम के होने के स्थान का पता चलता है, उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। इसमें स्थितिवाचक और दिशावाचक शब्द होते हैं। जैसे मौसी जी ऊपर रहती हैं। मौसी जी कहाँ रहती हैं? ऊपर। आपने देखा इसमें, तो ये इसकी विशेषता को रहती है कि विशेषता को प्रकट कर रहा है। ऊपर कहाँ रहती हैं? ऊपर। इसकी पहचान होती है, प्रश्न करते हैं कहाँ रहती हैं, तो उत्तर मिलेगा ऊपर। इसी प्रकार दूसरा वाला देखिए, अतिथि भीतर बैठे हैं, मंदिर जाने के लिए दाएँ मुड़िए, तो बैठे हैं, ये क्रिया बता रहा है। भीतर कहाँ बैठे हैं? भीतर। मुड़िए कहाँ मुड़िए? दाएँ। तो इस तरह से जो क्रिया की विशेषता को प्रकट करने वाले शब्द होते हैं क्रिया विशेषण कहलाते हैं। आपको समझ में आया होगा। आगे देखिए, डॉक्टर इस ओर गया है। किस ओर गया है? इस ओर गया है। इन वाक्यों में ऊपर, भीतर स्थितिवाचक क्रिया विशेषण है, दाएँ और इस ओर दिशावाचक क्रिया विशेषण है। ये शब्द रहती हैं, बैठे हैं, मुड़िए और गया क्रियाओं से पहले आकर उनकी विशेषता को प्रकट कर रहे हैं। यह आप अच्छी तरह से समझ गए हैं। अब देखिएगा कालवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक क्रिया विशेषण जैसे कि आप देख रहे हैं, इसमें कब, हम वाक्य में कब का प्रश्न करते हैं, उत्तर हमको मिलता है, वही उसका कालवाचक क्रिया विशेषण होता है। जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के समय का पता चलता है, क्रिया के समय का पता चलता है, उसे कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे मैनेजर से मिलने परसों आइए, ध्यान दीजिए सारे वाक्य मैं आपको नहीं बताऊं, एक ही वाक्य को आप अच्छे से समझ लीजिए तो समझ में आएगा। मैनेजर से मिलने परसों आइए, तो कब आइए? देखिए प्रश्न हम करेंगे कब आइए, उत्तर मिला परसों आइए, है ना। तो क्रिया है आइए, उससे पूर्व जो मिला परसों, ये कालवाचक है। काल यानी समय का बोध करा रहा है कि परसों का समय दिया गया है, आप परसों मिलने आइए। रोमी दिन भर पढ़ती है, दिन भर पढ़ती है का मतलब ये भी इसमें समय बताया जा रहा है, पूरे दिन, हर पूरे दिन का मतलब है पढ़ने का, पूरे दिन पढ़ती है, दिन भर पढ़ती रहती है। तो आप देखिएगा आगे के वाक्य ना देख करके दो वाक्यों से आपको समझ में आएगा बच्चों। इनमें परसों और दिन भर दो मैंने वाक्य पढ़ाए हैं। ये शब्द जो है कालवाचक क्रिया विशेषण है और ये शब्द आइए या पढ़ती है, ठीक है, क्रियाओं से पहले आकर उनकी विशेषता को प्रकट कर रहे हैं।
इसलिए ये कालवाचक है। अब देखिएगा रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण का मतलब काम को करने का ढंग या उसका तरीका या रीति। हिंदी में जैसे मैंने लिखा है ऊपर पेंसिल से, ढंग या रीति, इसकी पहचान होती है कैसे का प्रश्न करने पर। जब हम वाक्य में कैसे का प्रश्न करेंगे, उत्तर मिलेगा तो वो उसको रीतिवाचक क्रिया विशेषण बताएगा। जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया के होने का ढंग या रीति का पता चलता है, उसे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे निरुपम ध्यान पूर्वक पढ़ रहा है। अब इसमें हमने प्रश्न किया, कैसे पढ़ रहा है? कैसे? ध्यान पूर्वक। तो उसके पढ़ने का जो तरीका है ध्यान पूर्वक, ढंग है, ध्यान लगा करके पढ़ रहा है। सुमित शायद आए, तो सुमित शायद आए, कब आए, कैसे? शायद आए, है ना? तो उसके आने का तरीका है। दो दो वाक्य आप अच्छी तरह से समझ लीजिए, इन वाक्यों में ध्यानपूर्वक शायद, है ना? रीतिवाचक क्रिया विशेषण है, ये शब्द पढ़ रहा है, आए, क्रियाओं से पहले आकर उसकी विशेषता प्रकट कर रहे हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषणों की संख्या सबसे अधिक है। इनकी क्रिया विशेषणों की संख्या सबसे अधिक है। इससे निश्चय, अनिश्चय, निषेध, कारण आदि का बोध होता है। आज समीर अवश्य आएगा। ये अवश्य शब्द जो विशेषता आएगा की बता रहा है, ये निश्चय है, पक्का है। इसी देखिए निषेध, निषेध का मतलब होता है नहीं, यानी मना किया जाता है, निगेटिव। छत पर मत जाना, ये निषेधवाचक है, मना किया गया ऊपर जाने के लिए। संभवतः आज बारिश हो, संभवतः माने अनिश्चय, यानी निश्चित नहीं है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। चौथा आप देखेंगे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में आप कितना का प्रश्न करेंगे। परिमाण का मतलब होता है कि वस्तुएं का नाप और मात्रा, तोल, है ना? तो वो कितनी मात्रा में, कितनी तोल में आपको वस्तु चाहिए, कोई भी चीज चाहिए। तो जिस क्रिया विशेषण शब्द से क्रिया की मात्रा और उसके परिमाण का पता चलता है, उसे हम परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे मैं बस इतना खाऊंगी, मैं बस इतना खाऊँगी। अब देखिए प्रश्न किया, कितना खाऊँगी, है ना? इतना। तो ये परिमाण है इतना। चाय में चीनी कम डालें, कितनी डालें? कम डालें, ठीक है? तो इस तरह से इन वाक्यों में इतना, ये कम, ये शब्द परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। कम है, अधिक है, ज़्यादा है, बराबर है, कोई भी चीज़ है, ये शब्द खाऊँगी या डालें, क्रियाओं से पहले आकर उनकी विशेषता को प्रकट कर रहे हैं। इसमें कुछ क्रिया विशेषण शब्द बच्चों दिए जा रहे हैं, जैसे अभी आपने पढ़ा था रीतिवाचक, स्थानवाचक, कालवाचक और परिमाणवाचक। कौन कौन से शब्द रीतिवाचक में आते हैं, कौन से स्थान में है, कौन से काल में है, ये चार चार शब्द दिए हैं। एक में देख लीजिए, रीतिवाचक में चार शब्द प्रेम पूर्वक ध्यान पूर्वक सहर्ष और भलीभांति। स्थानवाचक में बाहर, इधर उधर दाहिने। कालवाचक में आजकल बहुधा लगातार तुरंत। परिमाणवाचक में काफ़ी यथेष्ट लगभग सर्वथा आपको समझ में आ रहे होंगे ये शब्द। स्थानों का बोध कराने वाले, रीति का बोध कराने वाले, समय का बोध कराने वाले, काल का और परिमाण का बोध कराने वाले ऐसे शब्द क्रिया विशेषण हैं। अब विशेष में आप देखिए, परिमाणवाचक विशेषण में जिन शब्दों का प्रयोग होता है, परिमाणवाचक शब्दों में जिन शब्दों का प्रयोग होता है, उन्हीं शब्दों का प्रयोग अधिकांशता परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में भी होता है, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन इनमें अंतर होता है। अब अंतर क्या होता है, उस अंतर को आप समझ लीजिए परिमाणवाचक विशेषण में और जो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में अंतर, छोटा सा अंतर होता है, ध्यान दीजिएगा। परिमाणवाचक विशेषण शब्दों के द्वारा किसी वस्तु के परिमाण यानी मात्रा का बोध होता है, उसका पता चलता है। जबकि परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया की मात्रा का ज्ञान होता है। जो क्रिया है, कितनी मात्रा में क्रिया हमें उसका प्रयोग करना है, उसका बोध होता है। देखिए, आपको इन वाक्यों से समझ में आ जाएगा परिमाणवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक विशेषण। जैसे चाय में बहुत चीनी है, चाय में बहुत चीनी है, चीनी की विशेषता बताई जा रही है, तो कितनी चीनी है? बहुत चीनी है। जबकि परिमाणवाचक का एक वाक्य देखेंगे, बहुत बोलोगे गलतियाँ भी बहुत होंगी, है ना। तो परिमाण क्या है? बोलने का परिमाण बहुत, और गलतियाँ होंगी, ये बहुत गलतियाँ होंगी, तो ये क्रिया की कितनी गलतियाँ होंगी? बहुत गलतियाँ होंगी, है ना। तो यहाँ पे परिमाण जो है क्रिया विशेषण, क्रिया की विशेषता, कितना बोलना है, है ना, और इधर क्या है? वस्तु की विशेषता, परिमाण, ये है। तो दूसरा वाक्य और देख लीजिए तो समझ में आ जाएगा, वहाँ कम पानी आता है। पानी की विशेषता, कितना पानी आता है? कम आता है। जबकि परमाणुवाचक क्रिया विशेषण में रीता ने परिश्रम कम किया है, तो कितना क्या किया? परिश्रम क्या कितना किया? कम किया। तो यहाँ क्रिया की विशेषता बता रहा है कम। तो शब्द दोनों वही हैं देखिए, लेकिन एक वस्तु की विशेषता बता रहा है, परिमाण है तो ये विशेषण है, और दूसरे में क्रिया की विशेषता बताई जा रही है। ठीक है, इस तरह से आपको समझ में आ गया होगा। नीचे के जो वाक्य हैं वो आप स्वयं पढ़ेंगे, बिल्कुल ऐसे ही हैं, समझ में आएंगे। आप अपना स्व अभ्यास में देखिएगा। अभ्यास देखिएगा बेटा इसकी सत्रह पॉइंट एक, इस अभ्यास में आपको सभी कुछ समझ में आ जाएगा। वाक्यों में आए क्रिया विशेषण शब्दों को छांट कर रेखांकित करके उनके भेद का नाम लिखना है आपको। लिखिएगा तो देखिए शब्द भी छटे हुए हैं, भेदों के नाम भी इसमें लिखे हुए हैं। बस आपको समझना है, बहुत अधिक मेहनत नहीं करनी है। आग बुझाने का कार्य निरंतर चल रहा है। अब ये निरंतर माने लगातार, लगातार का मतलब बराबर चल रहा है। तो ये क्या है? कालवाचक क्रिया विशेषण है। क्या है? काल, कालवाचक क्रिया विशेषण। दूसरे वाले में आप देखें कूड़ादान आगे रखा है। अब आगे शब्द है, आगे इसका भी मतलब स्थान है, है ना। आगे को अंडरलाइन किया गया तो इस ये भी स्थानवाचक है। और दूसरा है दिवाकर अचानक गिर गया। अचानक गिर गया, कैसे गिर गया? अचानक गिर गया, ये उसके गिरने का ढंग या तरीका रहा, तो ये रीतिवाचक हो गया। रेलगाड़ी कैथल स्टेशन पर सायंकाल पहुंचेगी। सायंकाल, अब देखिए सायंकाल का समय है ये, सायंकाल शाम का समय है ना, तो ये भी कालवाचक है। कब खाओगी स्वस्थ रहोगी, ये परिमाणवाचक है, खाने की क्रिया है ना, तो ये जो है परिमाणवाचक होगा। और दूसरा वाला देखें, खाली स्थानों में उचित क्रिया विशेषण शब्द लिखिएगा। अब खाली स्थान है उसमें आपको क्रिया विशेषण शब्द लिखने हैं। न जाने कौन दरवाजा खटखटा रहा है, लगातार या बराबर या निरंतर, इस प्रकार का शब्द आएगा इसमें। न जाने कौन तो कालवाचक समय है, न जाने कौन दरवाजा लगातार खटखटा रहा है। अलका चाची अंदर बैठी हैं, शब्द इसमें कोई भी प्रयोग कर सकते हैं आप, है ना। अंदर बैठी हैं, बाहर बैठी हैं, ऊपर बैठी हैं, नीचे बैठी हैं, कोई भी भर सकते हैं। ठीक है, मेरे रुपए प्रेम पूर्वक लौटा दो, है ना। हमारी गाड़ी कल पहुंचेगी।
तो ये सब क्या है? समय का है। बलजीत खीर अधिक खाता है। परिमाण है। कितनी खीर खाता है? अधिक। तीसरा देखेंगे बच्चों, निम्नलिखित वाक्यों में प्रयुक्त क्रिया विशेषण का सही भेद चुनिए। बस दो ही तीन चार वाक्य हैं, वो सब ऑप्शन है, उनमें से आपको चुन के लिख देना है। सुमित, सुमिता शांतिपूर्वक पढ़ रही है। शांतिपूर्वक पढ़ रही है, ये रीतिवाचक है। कल से लगातार बारिश हो रही है तो ये कालवाचक है, लगातार माने निरंतर। भौरे इधर उधर मंडरा रहे हैं, इधर उधर मंडरा रहे हैं, इधर उधर का मतलब ये स्थानवाचक क्रिया विशेषण है। अगले वाले में देखेंगे, काफ़ी खेल चुके, अब पढ़ाई करो, काफ़ी तो खेल चुके, है ना? तो ये क्या है? परिमाणवाचक। और अगला वाला है, ऊपर मत जाओ, वहाँ बंदर है। तो ये स्थानवाचक है ऊपर और वहाँ दोनों को अंडरलाइन किया गया है। आकाश में कुछ तारे जैसे पिंड यहाँ से वहाँ विचरते रहते हैं, यहाँ से वहाँ, तो ये भी क्या है? स्थानवाचक। और बिल्ली चुपके से कमरे में घुस आई। चुपके से, तो ये चुपके से घुसना क्या है? रीतिवाचक है। और अविनाश कल हमारे घर आया था, कल, ये क्या है बच्चों? कल ये कालवाचक है। और कम बोलो, ज़्यादा बोलना अच्छी बात नहीं है, तो ये परिमाणवाचक है। अचानक आंधी आई और फिर तेज बारिश होने लगी। ये तेज शब्द जो है ये रीतिवाचक है। निम्नलिखित वाक्यों के रंगीन छपे शब्दों पर ध्यान दीजिए। जो रंगीन छपे शब्द हैं तथा उसके उनके आगे विशेषण या क्रिया विशेषण लिखिए। लिखिए क्या है? बताइए, टिक लगाइए, है ना? तो सोनिया टेनिस अच्छा खेलती है। सो, सानिया सॉरी सानिया टेनिस अच्छा खेलती है। अब सोनिया भी हो सकता है, हालाँकि मेरे मुँह से निकला है, सानिया भी हो सकता है, नाम है, कोई भी हो सकता है, परंतु इसमें लिखा है सानिया टेनिस अच्छा खेलती है। तो ये है क्रिया विशेषण, क्योंकि ये खेलने की विशेषता बता रहा है। और चाय में कम चीनी डालो, चीनी की विशेषता है कम, तो ये विशेषण हो गया। बहुत लिख चुके, अब पत्र सम, समाप्त करो। बहुत लिख चुके, पत्र समाप्त करो का मतलब क्या है?
क्रिया विशेषण, क्रिया की विशेषता लिख चुके, है ना? तो अगला वाला देखेंगे, जुलूस में बहुत लोग शामिल हुए। तो ये बहुत लोग तो वो लोगों की विशेषता बता रहा है, इसलिए ये विशेषण है। आज हमने बहुत काम किए, बहुत काम किए तो ये क्या है आपका विशेषण। संबंध बोधक देखिए, संबंध बोधक को पढ़ा रहे हैं और सब इसकी परिभाषा देखिए आप। ऐसे अव्यय शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों के साथ प्रकट करते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। अव्यय आप समझ चुके हैं पहले ही, वो शब्द अविकारी शब्द होते हैं जो जिनका स्वरूप कभी नहीं बदलता। तो वो अव्यय शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध सर्वनाम के साथ और संज्ञा के साथ आते हैं और उनका संबंध अन्य वाक्य के जो वाक्य आते हैं, वाक्य के अन्य शब्दों के साथ में प्रकट करते हैं, उन्हें हम संबंध बोधक कहते हैं, संबंधों का बोध कराने वाले शब्द। भेद उनके देखिएगा, हिंदी में संबंध बोधक का प्रयोग दो प्रकार से होता है, संज्ञाओं की विभक्ति के साथ और विभक्तियों के बिना। यानी विभक्तियों के साथ भी होता है, संज्ञाओं की विभक्तियों के साथ भी हो जाता है और विभक्तियों के बिना भी हो जाता है, दो प्रकार से होता है। पहला वाला देखिए, विभक्तियों के साथ जो है किस प्रकार से होता है प्रयोग इनका। विभक्तियों के साथ संबंध बोधक शब्द प्रमुख रूप से निम्नलिखित प्रकार के से प्रयुक्त होते हैं। एक तो साधनवाचक। अब साधनवाचक का मतलब साधन की द्वारा, जिसके साधन से हम कोई कार्य करते हैं, जैसे द्वारा, मार्फत, सहारे, जरिए, माध्यम, ऐसे शब्द आते हैं। उदाहरण जैसे डाक द्वारा पत्र मिल गया, तुम्हारे मार्फत मैंने सामान भेजा, उसके सहारे मैं घर आया, है ना। तो ये सब साधनवाचक हैं। समतावाचक का मतलब है समान, बराबर, है ना, तो समानता। अब बराबर, तरह, भांति आदि। उदाहरण एक दे रहे हैं, जैसे बलराम के बराबर सर्वेश के अंक आए, तो उसके बराबर माने समान आए। अगला है कालवाचक। कालवाचक शब्द, काल का मतलब समय, पश्चात, उपरांत, पहले, पीछे। एक एक उदाहरण सबका दिया गया है, आप समझते चलिए तो समझ में आएगा। इनमें से कोई सा भी शब्द लगा सकते हैं। पूनम के पश्चात सोनम का नृत्य होगा, पूनम के उपरांत होगा, या पूनम के पहले सोनम का नृत्य होगा। किसी भी शब्द का प्रयोग करें कालवाचक होगा। विरोधवाचक का मतलब विपरीत, है ना, खिलाफत करना, प्रतिकूल, खिलाफ, उल्टे आदि। जैसे कालू मल के खिलाफ लालू मल चुनाव लड़ेगा, खिलाफ का मतलब विरुद्ध भी कह सकते हैं हम उसको। और हेतुवाचक हेतुवाचक का मतलब कारण, है ना? कारण, खातिर, लिए, हित, हेतु, ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है जैसे मानव हित काम करना चाहिए। मानव के हित के लिए, मानव के कल्याण के लिए, मानव की खातिर, मानव के लिए, है ना? मानव के कारण काम करना चाहिए। कोई भी शब्द हम इनमें से प्रयोग कर सकते हैं। स्थानवाचक स्थानवाचक में यहाँ, वहाँ, निकट, है ना? दूर, अंदर, बाहर आदि शब्दों का प्रयोग होता है। उदाहरण है, सास के निकट बहू बैठी हुई है। तुलनावाचक में देखें, तरह, अपेक्षा, समान, तुलना आदि। उदाहरण है, रोहित की अपेक्षा राहुल अच्छा खेलता है। आगे देखें, पृथकतावाचक, पृथकता का मतलब होता है अलग होना, दूर, अलग, परे, हटकर, है ना? उदाहरण है, जैसे विद्यालय से दूर बाज़ार बन रहा है। दिशावाचक, आसपास, सामने, और, तरफ़ आदि। उदाहरण है, मंदिर के सामने गुरुद्वारा है। दसवां है संगवाचक। संग का मतलब साथ, सहित, समेत आदि। उदाहरण है, कुंती के साथ पुत्र भी आए हैं, है ना, के साथ। जब संबंध बोधक का प्रयोग विभक्तियों के बिना किया जाए, अभी साथ में प्रयोग हो रहा था विभक्तियों के, अब विभक्तियों के बिना उनका प्रयोग किया जा रहा है। जैसे उदाहरण है, यहाँ मैंने कई सालों तक नौकरी की। समझा, विभक्ति नहीं है इसमें, विभक्तियों के बिना जैसे ऊपर के साथ आया था। तो फिर कुछ समय पहले मैं बनारस चला गया। अगला वाला देखें, संबंध बोधक और क्रिया विशेषण में अंतर बताया गया है। क्रिया विशेषण शब्द की क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं, आपने परिभाषा के अंतर पढ़ा है। और दूसरा, क्रिया विशेषण शब्द क्रिया से पहले आते हैं। याद रखने की बातें हैं ये कि क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता को प्रकट करते हैं और क्रिया विशेषण शब्द क्रिया से पहले आते हैं हमेशा। तीसरा, संबंध बोधक शब्द संज्ञा या सर्वनाम के बाद आते हैं। और चौथा, संबंध बोधक शब्द संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से प्रकट करते हैं। उदाहरण है, वंदना बाहर बैठी हुई है, ये क्रिया विशेषण है। क्रिया की विशेषता बताइए, बैठी हुई है, कहाँ बैठी है, बाहर बैठी है। और विद्यालय के बाहर वृक्ष लगाए जा रहे हैं, ये संबंध बोधक है। विद्यालय का आ, के संबंध जो है वृक्षों से है, बाहर लगाए जा रहे हैं। अंदर आइए, ये क्रिया विशेषण है। और सब घर के अंदर आ गए, ये संबंध बोधक है। अभ्यास देखिएगा सत्रह पॉइंट दो।
संबंध बोधक शब्द छांट कर लिखिए। छांटना है, लिखना है, आपके लाल दिखाई दे रहे हैं, छठे हुए भी हैं और उनके भेद भी आगे लिखे हैं। पिता की तरह पुत्र भी क्रिकेट खेलेगा, तरह माने समानता, समता का बोध हो रहा है। और तो यहाँ समतावाचक हो गया। छात्रावास से दूर मैदान में बच्चे खेल रहे हैं, दूर तो ये पृथकतावाचक हो गया, छात्रावास से अलग हो गए। और लाठी के सहारे बूढ़ा चल रहा है, ये साधनवाचक हो गया, के सहारे, है ना। और कंप्यूटर के सामने आशीष बैठा हुआ है, ये दिशावाचक है। मेरे घर के निकट मंदिर है, निकट माने ये स्थानवाचक हो गया, के निकट, और कल की अपेक्षा आज अधिक गर्मी है, ये तुलनावाचक है। अगले प्रश्न में आप देख रहे हैं दूसरे में रिक्त स्थानों में उचित संबंध बोधक शब्द छांट कर लिखिए। शब्द भर के भरने आपको संबंध बोधक शब्द भरिए, कोई से भी जो ठीक हो उचित हो उनको भरना है। विद्यार्थी गुरु जी के साथ रहता है, है ना। कमला सुनीता की तरह अच्छा गाती है। अनुराग के समान विनय भी बुद्धिमान है। सिपाही चोर के पीछे भागे। निम्नलिखित वाक्यों के रेखांकित शब्द क्या हैं? सही उत्तर चुनिए। मोहन बाजार की ओर गया, बाजार की ओर गया तो क्या है? क्रिया विशेषण, क्रिया की विशेषता बता रहा है ये। उस ओर मेरा विद्यालय है, ये क्या है? संबंध बोधक, विद्यालय का संबंध उस ओर से बताया गया है। इसी प्रकार से अंदर आकर बैठिए, ये क्रिया विशेषण है। आने आकर बैठने की क्रिया है ये, अंदर उसकी जो है विशेषता बताई जा रही है। अच्छा, दूसरा है दरवाजे के पीछे कोई छुपा है, के पीछे, ये संबंध बोधक है, है ना। पिताजी के साथ मोनू भी गया, संबंध बोधक है। पिताजी के साथ, पिताजी क्या संबंध मोनू से दिखाया जा रहा है। पीछे खड़े हो जाओ, ये भी संबंध बोधक है। और सौम्या की तरह दिव्या भी सुंदर है, सौम्या की तरह दिव्या भी सुंदर है, तो ये क्या है? संबंध बोधक है, समानता समता बोधक बताया जा रहा है। और बाहर मत खेलो, ये क्या है? क्रिया विशेषण। पेड़ के नीचे गड़रिया सो रहा है, पेड़ के नीचे, के नीचे पेड़ का संबंध है गड़रिया से, तो पेड़ के नीचे गड़रिया सो रहा है, ये संबंध बोधक है। उधर मत जाओ, दादाजी पूजा, दादी दादी जी पूजा कर रही हैं, तो ये संबंध बोधक है।
और वहाँ एक मॉल बन रहा है, ये भी संबंध बोधक है। दरवाजे के पास कौन खड़ा है, ये क्या है? कौन खड़ा है दरवाजे के पास, ये संबंध बोधक है। समुच्चय बोधक, इसकी परिभाषा देखिएगा। जो शब्द दो शब्दों, वाक्य के अंशों अथवा उपवाक्यों को जोड़ते हैं। आपने पढ़ा है शब्द, वाक्य और उपवाक्य या अंश, है ना? दो शब्दों को जोड़ दें, दो वाक्य के अंशों को जोड़ दें या उपवाक्यों को जोड़ दें, उन्हें समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं। समुच्चय बोधक कहते हैं इन्हें योजक भी कहा जाता है। योजक क्योंकि वो जोड़ने का काम करते हैं। योजक चिन्ह का योज माने योग, योग का मतलब जोड़ना। समुच्चय के समुच्चय बोधक के भेद दिए गए हैं दो, एक समानाधिकरण समुच्चय बोधक और दूसरा व्यधिकरण समुच्चय बोधक। देखिएगा समानाधिकरण समुच्चय बोधक क्या है? जिन समुच्चय बोधक शब्दों द्वारा दो समान शब्द, इसीलिए इसका नाम समानाधिकरण रखा गया है क्योंकि ये समान शब्दों, वाक्य के अंशों और वाक्यों को जोड़ा जाता है, इन्हें समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं, है ना। जिन जिन समुच्चय बोधक शब्दों द्वारा दो समान शब्दों को, वाक्यों के अंशों को और वाक्यों को जोड़ा जाता है, उन्हें समानाधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे देख रहे हैं, साइकिल रख दो और पैदल चलो, है ना। आप कविता अथवा लघु कथा सुनाइए। इन वाक्यों में और अथवा ये समानाधिकरण समुच्चय बोधक हैं। इसके भेद बताए गए हैं। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के चार भेद हैं: संयोजक, विभाजक, विरोध सूचक और विरोध सूचक के बाद आगे देखेंगे तो पहले तीन को हम देख लेते हैं। संयोजक, संयोजक शब्द में कौन कौन से आते हैं, है ना, और, एवं, तथा आदि। उदाहरण है, पार्वती और शंकर घर घर पूजे जाते हैं। तो और शब्द ने जो इनको जोड़ दिया, पार्वती शंकर के बीच में हम योजक चिन्ह भी लगा सकते हैं। विभाजक है, विभाजक माने बांटना, अलग अलग करना दो चीजों को, या अथवा अन्यथा, ऐसे शब्दों का प्रयोग होता है। जैसे श्रीमती कांता पवार अथवा श्री अरविंद गणित पढ़ाएँगे, अथवा का मतलब या कांता पवार पढ़ाएँगे या फिर अरविंद गणित पढ़ाएँगे। विरोध सूचक में देखें, बल्कि, परंतु, लेकिन, मगर, ये विरोध प्रकट करते हैं, ऐसे शब्दों को देखें। विरोध सूचक का उदाहरण है, कापी नहीं मिली बल्कि रजिस्टर मिल गया। ये विरोध है, कापी ढूंढ रहे थे, वो नहीं मिली, परंतु रजिस्टर मिल गया। और परिणाम सूचक का मतलब रिज़ल्ट जो बताता, परिणाम देता है, अतः इसलिए फलतः अतएव परिणाम स्वरूप। उदाहरण है, बेला आ गई थी, इसलिए मैं आपके पास न आ सकी। अब दूसरा इसका भेद है व्यधिकरण समुच्चय बोधक। किसी वाक्य के प्रधान और आश्रित उपवाक्यों को जोड़ने वाले प्रधान वाक्य माने मुख्य वाक्य और उससे संबंधित आश्रित जो उस पर है, उस वाक्य को जोड़ने वाले शब्दों को व्यधिकरण समुच्चय बोधक कहते हैं। जैसे यदि धन होता तो अपमान न होता। तो प्रधान वाक्य क्या है? है ना? यदि धन होता, अब धन नहीं है, यदि लगा हुआ है तो अपमान न होता। अपमान इसलिए हुआ क्योंकि धन नहीं था तो ये आश्रित वाक्य है। भोजन तैयार हो गया है ताकि साथ ले जा सकें। प्रधान मुख्य वाक्य है, भोजन तैयार हो गया है। क्यों तैयार हुआ है? ताकि उसको साथ ले जा सके, उस पर आश्रित है। व्यधिकरण समुच्चय बोधक के भी चार भेद बच्चों बताए गए हैं। एक कारण सूचक कारण सूचक का मतलब है कारण, ताकि, क्योंकि, की, चूँकि, इसलिए आदि। जैसे साबुन ले लो क्योंकि कपड़े धोने हैं, ये कारण है। कारण क्या है? साबुन क्यों लेना है? क्योंकि कपड़े धोने हैं। संकेत सूचक यद्यपि, तथापि, जो, तो, यदि, तो। उदाहरण है, यदि माताजी आ जाती तो खाना मिल जाता। उद्देश्य सूचक में देखिएगा, ताकि, जिससे, कि, इसलिए, कि आदि, ये शब्द उद्देश्य सूचक होते हैं। जैसे टैक्सी कर ली है ताकि समय पर पहुँच सकें। फल यह है स्वरूप सूचक। स्वरूप माने अर्थात मानो की यानी आदि। उदाहरण जैसे श्री विवेक गौतम अर्थात सच्चे युवा साहित्यकार। अभ्यास सत्रह पॉइंट तीन, इसका प्रश्न बेटा देखें। पहला, वाक्यों में आए समुच्चय बोधक शब्दों को रेखांकित कीजिए। जो शब्द आए, बिल्ली आई तो चूहे छिप गए, अब तो देख रहे हैं तो ये व्यधिकरण समुच्चय बोधक भेद है इसका कारण सूचक। आगे का दूसरा वाला देखिएगा, श्रवण राही, सुरेंद्र शर्मा और अशोक चक्रधर ने कविताएँ सुनाई। इसका भेद है संयोजक और शब्द संयोजक है और ये समानाधिकरण समुच्चय बोधक का द्योतक है। आप चाय लेंगे अथवा कॉफी, ये विभाजक हो गया भेद इसका, ये है समानाधिकरण समुच्चय बोधक।
अगला वाला देखिएगा, पुस्तक लेनी थी इसलिए यहाँ आई हूँ, तो ये उद्देश्य सूचक है व्यधिकरण समुच्चय बोधक का। और दूध ले आइए ताकि माँ चाय बना दें, ये उद्देश्य सूचक है, ये भी व्यधिकरण समुच्चय बोधक है। नीचे लिखे शब्दों को समुच्चय बोधक शब्दों से जोड़कर एक वाक्य बनाइए। पिताजी ने कहा था कि वे आम ले देंगे, है ना, तो ये जोड़ना है, इसमें की शब्द का हमने प्रयोग किया है। जेब कतरे ने जेब काटी थी इसलिए जेब कतरा पकड़ा गया। खूब परिश्रम करो ताकि कक्षा में प्रथम आ सको। दूध वाला चिल्ला रहा है क्योंकि राहुल कॉलोनी को राहुल कोहली ने पैसे नहीं दिए। पिताजी विद्यालय गए और माताजी मंदिर गईं। तीसरा वाला देखेंगे, निम्नलिखित समुच्चय बोधक शब्दों का वाक्यों में प्रयोग करिए। जैसे लिखा हुआ है इसमें परंतु अर्थात ताकि नहीं क्योंकि और, ये अपने आप को कॉपी में लिखने हैं। इन शब्दों को से इनका प्रयोग करके आपको वाक्य बनाने हैं। विस्मय बोधक, विस्मय बोधक आपने पीछे भी पढ़ा है, कई प्रकार के होते हैं। पहले परिभाषा को देख लीजिएगा अच्छी तरह और समझ लीजिए। <coughs> जिन शब्दों के द्वारा विस्मय, ध्यान दीजिएगा परिभाषा में विस्मय, आश्चर्य, भय, डर, हर्ष, खुशी, प्रसन्नता, क्रोध, गुस्सा आदि भाव प्रकट होते हैं। इतनी चीजें प्रकट होती हैं विस्मय बोधक में। भय, हर्ष, क्रोध आदि भाव प्रकट होते हैं, उन्हें विस्मय बोधक कहते हैं। विस्मय बोधक के भेद देखिएगा, कितने भेद हैं इसके। प्रमुख विस्मय बोधक शब्दों के प्रमुख भेद निम्नलिखित हैं। पहला देख रहे हैं आप, विस्मय सूचक। विस्मय सूचक माने आश्चर्य, अरे मीना गा भी लेती है। दूसरा हर्ष सूचक, आहा तो तुम प्रथम आ ही गए, ये हर्ष हुई, खुशी हुई। शोक सूचक, हाय बेचारी की जवान बेटी मर गई। संबंध संबोधन सूचक, ओ जी जरा मुन्नू के लिए दूध ले आइए, ये संबोधन है। घृणा सूचक, छी चारों ओर कूड़ा बिखरा पड़ा है। चेतावनी सूचक, खबरदार आगे मत बढ़ना। और स्वीकृति सूचक में हाँ घूमने चली जाओ। स्वीकृति का मतलब हमने घूमने चली जाओ, स्वीकृति दे दी है, आज्ञा दे दी है, अपनी सहमति दे दी है, है ना। आशीर्वाद सूचक, आशीर्वाद दिया, जीते रहो, इसी प्रकार परिश्रम करते रहो। भय सूचक, डर, हाय कुत्ते को दूर करो।
और अंतिम दसवां है क्रोध सूचक। अरे, मेरी बात मानता है या नहीं? विस्मय सूचक चिन्ह देखिएगा। विस्मयादिबोधक शब्दों के पश्चात विस्मय सूचक चिन्ह लगाया जाता है, जैसा कि आप देख रहे हैं, एक डंडा नीचे बिंदी। विस्मय बोधक शब्द वाक्य के आरंभ में आते हैं, यह भी आपको पता है, वाक्य के प्रारंभ में आते हैं। ये शब्द भाव प्रकट करते हैं, इनका संबंध वाक्य के शेष भाग से होता है। ये अविकारी अव्यय शब्द होते हैं, इनमें कोई भी विकार उत्पन्न नहीं होता। विकारी शब्दों का विस्मयादिबोधक के रूप में प्रयोग, विकारी जो शब्द जिनमें विकार हो जाता है, उनमें प्रयोग कैसे होता है ये भी देखिएगा। विस्मयादिबोधक शब्द अव्यय अविकारी होते हैं, है ना? परंतु कई बार विकारी शब्द भी विस्मयादिबोधक के रूप में प्रयोग होते हैं, जिनमें परिवर्तन हो जाता है। किस प्रकार से देखिए, जैसे संज्ञा, राम राम, स्वाति से ऐसी आशा ना थी। अब ये राम है है ना? लेकिन यहाँ पर संज्ञा के रूप में प्रयोग हुआ, संज्ञा वाला राम राम, स्वाति से ऐसी आशा न थी। सर्वनाम, क्या? राघव ने प्रतियोगिता जीत ली। विशेषण अच्छा तुम्हारी बात ही ठीक होगी। क्रिया, जाओ, अपना काम करो। इन वाक्यों में राम राम, क्या, अच्छा और जाओ, ये शब्द कैसे हैं? विकारी, है ना? इन विकारी हैं, इनमें विकार उत्पन्न होता है। इनका प्रयोग विस्मयादिबोधक के रूप में हुआ है। विस्मयादिबोधक भाव और शब्द देखिएगा, विस्मयादिबोधक भाव क्या है और शब्द क्या है? विस्मय, आश्चर्य हैं, अरी, अरे आदि। प्रशंसा हर्ष में आहा, ओहो, वाह, शाबाश आदि। संबोधन में अजी, ओजी, अबे, ओए आदि। और पीड़ा, चौथा पीड़ा, शोक, लज्जा में आह, ओ, उफ, हाय आदि। चेतावनी में सावधान, खबरदार आदि। क्रोध में अरे, खामोश, चुप आदि। और आशीर्वाद में जीते रहो, दीर्घायु हो, खुश रहो आदि। स्वीकृति में हाँ, अच्छा, ठीक आदि। भय में बाप रे बाप, हाय, ओह आदि। और घृणा या तिरस्कार में छी, धिक, हट, चलो आदि। अभ्यास सत्रह पॉइंट चार देखिएगा। पहला देखिएगा, इसका निम्नलिखित भावों के लिए विस्मयादिबोधक शब्द लिखिए। तो इसमें आप देख रहे हैं, तो आपको स्वयं भी लिखने चाहिए, हालांकि मगर इसमें मैं आपको एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ, बता दे रहा हूँ, तो आप इसको समझ के आप स्वयं भी लिख सकते हैं। विस्मय का मतलब अरे, आश्चर्य हैं, जबकि ये ऊपर दिया गया है। प्रशंसा वाह, हर्ष आह, संबोधन अजी, पीड़ा आह, शोक हाय, लज्जा उफ, चेतावनी सावधान, क्रोध चुप रहो, है ना, भय भय हाय और आशीर्वाद खुश रहो, स्वीकृति हाँ, घृणा छी, तिरस्कार हट। इस प्रकार से आप इनके लिख सकते हैं। और दूसरा देखिए, खाली स्थानों में उचित विस्मयादिबोधक शब्द भरिए। वाह, ऐसी सुंदर झील, उफ, गर्मी ने तो मुसीबत कर रखी है। तुम कब आए, इसमें से अरे तुम कब आए, आगे गहरी खाई है, तो सावधान, आगे गहरी खाई है। बहुत बोल चुके, खामोश, बहुत बोल चुके। निम्नलिखित विस्मयादिबोधक शब्दों से वाक्य बनाइए। देखिए, अरे, शाबाश, ओजी, उफ, सावधान, खामोश, सदा खुश रहो, बाप रे बाप, छी, हाँ, इन शब्दों से आपको अपनी नोटबुक में वाक्य बनाने हैं।
हम्म।
बच्चों, अब आप देखिए निपात। निपात किसे कहते हैं? ये बड़ा आ, मतलब सरल टॉपिक है, अव्यय, विकार और परिवर्तन। आइए इसकी हम परिभाषा को समझते हैं, तब आपको समझ में आएगा।
हम्म।
ऐसे वाक्य जो किसी पद शब्द के साथ आकर उसके अर्थ को विशेष बल प्रदान करते हैं। ध्यान दीजिए, ऐसे अव्यय जो किसी पद यानी शब्द, पद का मतलब होता है शब्द से, उसके साथ आकर उसके अर्थ को विशेष बल प्रदान करते हैं, उन्हें निपात कहते हैं। अब इसमें प्रमुख प्रमुख निपात देखिए कौन से हैं। तक, पहला है तक, ये बस नोएडा तक जाती है। मिंटू को बीस तक गिनना आ गया।
हम्म।
मात्र या केवल, मुझे मात्र सौ रुपए दे दीजिए, चाचा जी ने उमाकांत को केवल चपाती दी। भर, कोमल जीवन भर पति से अपमानित होती रही। कंजूस प्रसादी लाल से मुट्ठी भर आटा नहीं दिया गया। तो हमारा कहा तो मान लीजिए, अरे आगे बढ़कर तो दिखा। भी गोपाल ने भी यही बात कही, मुझे नई साड़ी भी चाहिए। आपने देखा इसमें तो भी, भर, है ना, ये सारे शब्द जो हैं वाक्यों को बल प्रदान कर रहे हैं। सत्रह पॉइंट पांच अभ्यास।
हम्म।
बच्चों, निपात किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। ये हमने आपकी परिभाषा आपको बताई है, तो आपको परिभाषा लिख देनी उदाहरण से, जबकि हम इसको पीडीएफ में आपको दिखा रहे हैं। निम्नलिखित वाक्यों में से निपात छांट कर लिखिएगा। बहुत आसान है, निशान लगे हुए हैं। मौसी जी कानपुर तक कालिंदी एक्सप्रेस से जाएंगी, तक ये निपात है, और मेरे साथ हरेंद्र भी जाएगा, तो ये भी इसका निपात है।
दवा खा तो लीजिए तो ये तो है, ये भी निपात है। कल रात भर पानी बरसा, रात भर तो ये भर भी निपात है। और आप मुझे मात्र सौ रुपए दे दीजिए, मात्र ये भी निपात है। खाली स्थानों में उचित निपात भरिए, सौम्या ही कपड़े धोएगी। इसमें भी भी आ सकता है, सौम्या भी कपड़े धोएगी, भी ना के ही ज़्यादा उचित है, सौम्या ही कपड़े धोएगी, यानी सौम्या को ही कपड़े धोने हैं। रतनदीप यहीं खाना खाएगा, रतनदीप भी यहीं खाना खाएगा। सोनिया रात भर पढ़ती रही, अंकुश ने नमस्ते भी नहीं की। कंजूस मनीषा ने, हैं, कंजूस मनीषा ने केवल दो रुपए दिए। निम्नलिखित निपातों का प्रयोग करते हुए प्रत्येक ए, प्रत्येक का एक एक वाक्य लिखिए तो भी केवल भर ही। मेरे प्यारे बच्चों, इस प्रकार से आपका ये पाठ समाप्त हो गया। आइए इसके उपरांत अब हम आपको इस पाठ से संबंधित इसकी पीडीएफ दिखाते हैं। पाठ सत्रह, अव्यय। बेटा, अभ्यास सत्रह पॉइंट एक का पहला प्रश्न देखिएगा। अव्यय से आप क्या समझते हैं? कुछ उदाहरण देकर समझाइए। कुछ उदाहरण भी आपको देने हैं। लिंग, वचन, पुरुष, काल, वाच्य आदि के कारण जिन शब्दों का रूप नहीं बदलता उन्हें अव्यय कहते हैं। ये आपने अपनी अभ्यास पुस्तिका में पढ़ा था परिभाषा में। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक शब्द अव्यय यानी अविकारी शब्द हैं। जैसा, जैसे भैया अचानक आ गए, वर्षा दिन भर होती रही, अचानक और दिन भर, इन वाक्यों की क्रियाएँ हैं आ गए और होती रही। और इन वाक्यों से पहले अचानक और दिन भर ये शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं, इसीलिए इन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। क्रिया विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के होते हैं क्रिया विशेषण। स्थानवाचक क्रिया विशेषण, कालवाचक क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। आप अपने पाठ में इसको विस्तार से पढ़ चुके हैं। आइए प्रश्न नंबर तीन देखिएगा। परिमाणवाचक विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में क्या अंतर है, उदाहरण के साथ समझाइए।
परिमाणवाचक क्रिया विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में परिमाणवाचक विशेषण और परिमाणवाचक क्रिया विशेषण में उदाहरण सहित अंतर जो है वो ये है कि परिमाणवाचक विशेषण के द्वारा किसी वस्तु के परिमाण यानी उसकी मात्रा का बोध होता है, जबकि परिमाणवाचक क्रिया विशेषण शब्दों से क्रिया की मात्रा का ज्ञान होता है। जैसे परिमाणवाचक विशेषण के कुछ उदाहरण आप देखें, चाय में चीनी बहुत कम है, वहाँ कम पानी आता है, मेरे लिए थोड़े से मेवे ले आइए, भोजन में बिल्कुल नमक नहीं है, मेरे पास ज़्यादा सब्ज़ी नहीं है। जो मैंने आपको छोटे करके पढ़ाए थे सब यहाँ दे दिए हैं, जिससे आपको समझ में आ जाए। परिमाणवाचक क्रिया विशेषण के पाँच वाक्य हैं, बहुत बोलोगे तो गलतियाँ भी बहुत होंगी। राम ने परिश्रम कम किया, कल मैं बहुत थोड़ा सो पाई, परीक्षा के समय इधर उधर घूमना बिल्कुल बंद, ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए। सत्रह पॉइंट दो का चौथा प्रश्न आप देखिएगा, संबंध बोधक किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। संबंध बोधक की परिभाषा उदाहरण सहित इस प्रकार है, ऐसे अव्यय शब्द जो संज्ञा और सर्वनाम शब्दों के साथ आकर उनका संबंध वाक्य के साथ प्रकट करते हैं, उन्हें संबंध बोधक कहते हैं। सुधा के पीछे कांता खड़ी है, गर्मी के मारे बुरा हाल है। अगला वाला देखें, संबंध बोधक और क्रिया विशेषण के कुछ उदाहरण लिखकर उनके अंतर को स्पष्ट कीजिए। संबंध बोधक और क्रिया विशेषण में अंतर, क्रिया विशेषण शब्द क्रिया की विशेषता प्रकट करते हैं, क्रिया विशेषण शब्द प्राय क्रिया से पहले आते हैं, संबंध बोधक शब्द क्रिया, संबंध बोधक शब्द संज्ञा या सर्वनाम के बाद आते हैं और संबंध बोधक शब्द संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से प्रकट करते हैं। उदाहरण इनका देखिएगा, वंदना बाहर बैठी हुई है, ये क्रिया विशेषण है। विद्यालय के बाहर वृक्ष लगाए जा रहे हैं, ये संबंध बोधक है। और कहा देखिएगा, अंदर आइए क्रिया विशेषण है, सब घर के अंदर आ गए, ये संबंध बोधक है। सत्रह पॉइंट तीन छठा प्रश्न देखेंगे, समानाधिकरण समुच्चय बोधक के कितने भेद होते हैं, उनके नाम लिखिए। समानाधिकरण समुच्चय बोधक के चार भेद होते हैं, संयोजक, विभाजक, विरोध सूचक और परिणाम सूचक। अगला सत्रहवा सत्रह पॉइंट चार का सातवां प्रश्न देखेंगे, विस्मयादिबोधक शब्द किसे कहते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। जिन शब्दों के द्वारा विस्मय, भय, हर्ष, क्रोध आदि भाव प्रकट होते हैं उन्हें विस्मयादिबोधक कहते हैं, उन्हें विस्मयादिबोधक शब्द कहते हैं। जैसे मीना, अरे मीना गा भी लेती है, खबरदार आगे मत बढ़ना।
अगला वाला देखें आप, निपात किसे कहते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। ऐसे अव्यय जो किसी शब्द यानी पद के साथ आकर उसके अर्थ को विशेष बल प्रदान करते हैं, उन्हें निपात कहते हैं, जैसे भी, तो, ही, तक, मात्र, केवल, भर आदि। गृह कार्य देखिएगा, निम्नलिखित समुच्चय बोधक शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। परंतु, अर्थात, ताकि, नहीं, क्योंकि, और। और दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित निपातों का प्रयोग करते हुए प्रत्येक का एक एक वाक्य बनाइए। तो, भी, केवल, भर और ही। इस प्रकार से बच्चों आपका ये पाठ समाप्त हुआ। अगली वीडियो में हम आपसे पुनः मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।